Hello everyone, welcome to our channel. आज की इस वीडियो में मैं आप सभी के साथ स्लीवलेस ब्लाउज की कटिंग और stitching का वीडियो शेयर करने वाली हूँ। इससे पहले sleeveless blouse की ड्राफ्टिंग वीडियो मैंने शेयर की है, अगर आपने नहीं देखी तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मेजरमेंट जो है इसका स्क्रीन पर दिख पा रहा है, इसी के अकॉर्डिंग हम कटिंग करेंगे। यहाँ पर मैंने डबल फोल्ड में कपड़ा रखा हुआ है, टू फोल्ड में। हम फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट की कटिंग अलग अलग करेंगे। ये एक तरफ मेरे कपड़े का बंद भाग मैंने लिया हुआ है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम फ्रंट पार्ट की कटिंग करेंगे। मैं इसे बैक ओपन बनाने वाली हूँ। तो जो भी आपके यहाँ पर रेडी लेंथ है उसमें आपको वन इंच सिलाई मार्जिन का ऐड कर देना है। तो मैंने यहाँ पर साढ़े पंद्रह मुझे तैयार चाहिए तो मैंने साढ़े सोलह ली हुई है। उसके बाद शोल्डर का निशान लगाएंगे। तो यहाँ पर जो भी आपका शोल्डर है उसका सबसे पहले तो आपको आधा करना है। जैसे कि मेरे केस में पंद्रह शोल्डर है तो पंद्रह का मैंने आधा किया तो साढ़े सात हो गया। अब जैसे कि यहाँ पर ये डीप नेक है तो उसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पर कम करेंगे। तो मैं यहाँ पर दो इंच कम करूँगी तो मेरा हो जाएगा साढ़े पाँच इंच। साढ़े सात हमारा है हाफ करने के बाद। उसके बाद हम इसे बना रहे हैं डीप नेक, दस इंच के अलावा ये इलेवन इंच इसकी नेक की डीप है तो उसके अकॉर्डिंग हमारा साढ़े पाँच हो जाएगा। लेकिन जैसा कि ये sleeveless blouse है तो मैं इसमें आधा इंच प्लस करूंगी। साढ़े पाँच हमारा हो रहा है तो मैं इसे छः इंच लूंगी शोल्डर को। ठीक है, आप चाहे तो साढ़े पाँच भी ले सकते हैं, पर मैं यहाँ पर आधा इंच प्लस कर दूंगी। सबसे पहले हमने शोल्डर का हाफ किया, फिर डीप नेक था तो दो इंच माइनस करके उसमें आधा इंच प्लस कर दिया। अब हम यहाँ पर आर्म होल भी सिक्स इंच ही लेंगे क्योंकि ये डीप नेक ब्लाउज है। ओके, आप यहाँ पर चाहे तो 6.3 तक भी ले सकते हैं या साढ़े छः भी ले सकते हैं, पर मैं यहाँ पर सिर्फ सिक्स इंचेस ही ले रही हूँ। मेरा शोल्डर भी सिक्स है, आर्म होल भी सिक्स है, बिकॉज ये डीप नेक ब्लाउज है। और अब आर्म होल लाइन ड्रॉ करने के बाद हम नेक विड्थ का निशान लगाएंगे। जैसे कि हम चेस्ट डिवाइडेड ट्वेल्व करते हैं तो हमारा थ्री इंच आएगा थर्टी सिक्स के अकॉर्डिंग, बट ये डीप नेक है इसीलिए हम इसे नेक के स्टार्टिंग से थोड़ा कम रखते हैं। तो मैं यहाँ पर टू पॉइंट फाइव ही लूंगी डीप नेक के अकॉर्डिंग। तो ऊपर से हमारा कम रहेगा, नीचे जाके फैल जाता है गला। ठीक है, नॉर्मली हम चेस्ट डिवाइडेड ट्वेल्व करते हैं, सीने का बारहवां हिस्सा तो थ्री आता, लेकिन मैं यहाँ पर डीप नेक है इसीलिए टू पॉइंट फाइव ले रही हूँ। तो इस तरह से टू पॉइंट फाइव नेक विड्थ लेकर मैं मार्क कर दूंगी यहाँ पर। नेक विड्थ मैंने ले ली है। अब नेक लेंथ यहाँ पर ये फ्रंट पार्ट है और फ्रंट पार्ट में यहाँ पर साढ़े पाँच से छः इंच तक आप नेक लेंथ दे सकते हैं। मैं यहाँ पर ले रही हूँ साढ़े छः इंच, आप साढ़े छः भी ले सकते हैं चाहे तो, साढ़े पाँच छः साढ़े छः तक ली जाती है फ्रंट नेक में। तो यहाँ पर लाइन ड्रॉ कर दी है मैंने। अब इस तरह से लाइन ड्रॉ कर देंगे। अब यहाँ पर शेप दे देंगे राउंड। अब अगर आप इसे चौकोर रखना चाहते हैं तो इसी तरह से रहने दीजिएगा। अब यहाँ पर मैंने शेप दे दिया है। अब आर्म होल लेंथ का हाफ करके यहाँ पर निशान लगा देंगे। अब एक चीज ध्यान रहे, जब भी sleeveless blouse बनाएं तो फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट दोनों में आपको 1.5 इंच पर मार्क करना है, यानी कि डेढ़ इंच पर। फ्रंट में भी डेढ़ इंच लेना है, बैक पार्ट में भी डेढ़ इंच लेना है। ऐसा नहीं है जैसे हम नॉर्मल क्या करते हैं कि फ्रंट में एक इंच लेते हैं, लेकिन इसमें डेढ़ इंच ही लेना है आपको। ठीक है, अब हम यहाँ पर चेस्ट का निशान लगाएंगे तो चेस्ट है थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स का फोर्थ पार्ट करेंगे तो नाइन इंच आ जाएगा। फोर्थ पार्ट करेंगे तो, तो नाइन इंच पर एक मार्क कर देंगे, प्लस इसमें डेढ़ इंच हम सिलाई मार्जिन का ऐड कर देंगे।
तो यहाँ पर मैंने मार्क कर दिया है। अब उसके बाद में कमर का निशान लगाएँगे। तो कमर हमारी थर्टी है थर्टी है तो उसका हम फोर्थ पार्ट करेंगे तो साढ़े सात आ जाएगा। उसके बाद डेढ़ इंच इसमें हम सिलाई मार्जिन ऐड कर देंगे। अब उसके बाद यहाँ पर जो बच रहा है डेढ़ इंच है तो हमें यहाँ पर आधा इंच पर इस तरह से निशान लगाकर कम कर देना है, क्योंकि हमें एक इंच ही लेना है टक्स के लिए। मैं इसमें वन डार्ट ब्लाउज बनाऊँगी। अब इसे हम आर्म होल साइड से इस तरह से हाफ़ इंच डाउन करेंगे, बिकॉज़ ये हमारा हाफ़ स्लीव है, ठीक है। नॉर्मली अगर इस स्लीव वाला ब्लाउज होता तो मैं नेक की तरफ़ डाउन करती इसे। उसके बाद डार्ट के लिए सीने का दसवां हिस्सा निकालेंगे तो 36 का होगा 3.6 तो इस तरह से मैंने गले की तरफ़ से 3.6 पर एक निशान लगा दिया है। उसके बाद बस्ट पॉइंट का निशान लगाएँगे तो मेरे केस में बस्ट पॉइंट 10 इंच है तो हमें उसमें आधा इंच प्लस कर देना है ऊपर शोल्डर की सिलाई के लिए, तो हमारा हो जाएगा साढ़े दस। देखिए दस हमारा बस्ट पॉइंट है, आधा इंच शोल्डर की सिलाई में चला जाएगा तो साढ़े दस पर मैंने यहाँ पर मार्क कर दिया है। अब नीचे जितना भी बचा है वहाँ पर स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर देंगे, जहाँ पर साढ़े दस से हमने मार्क किया इस तरह से। तो ये हमारा डार्ट का मार्क हो गया है। अब दोनों साइड आधा आधा इंच ले लेंगे, इस डार्ट के आधा इंच इस साइड भी ले लेंगे और आधा इंच हम इस तरफ़ भी ले लेंगे। तो इस तरह से ये हमारा एक इंच का डार्ट हो जाएगा। अब इसे ट्रायंगल में इस तरह से मिला देंगे स्केल की हेल्प से। ये डार्ट आपको दोनों साइड ले लेना है और बैक पार्ट में भी ऐसे ही सेम डार्ट बना लेना है। अब यहाँ पर ये मैंने फिटिंग वाला और सिलाई मार्जिन का एक मार्क ले लिया है। अब यहाँ पर हल्की सी गोलाई देना है, ज़्यादा गोलाई देने की ज़रूरत नहीं है। फ्रंट पार्ट में आपको यहाँ पर हल्की सी गोलाई दी है मैंने, बिल्कुल नॉर्मल सी। अब यहाँ पर हम कटिंग कर लेंगे इस तरह से। ये आधा इंच हमारा एक्स्ट्रा आया है, इसे मैं कटिंग करके निकाल दूंगी। और थोड़ा सा आप आर्म होल को हमेशा हल्का सा पॉइंट टू पॉइंट नीचे उतारे, ये हमेशा आपको बताती हूँ मैं। अब ये हमारा फ्रंट पार्ट कट हो गया है। अब इसे रखकर हम बैक पार्ट की कटिंग करेंगे, लेकिन बैक ओपन में बनाऊंगी तो देखिए ये मेरा डबल फोल्ड कपड़ा लिया हुआ है, लेकिन इसे हमें फ्रंट पार्ट से थोड़ा सा एक्स्ट्रा लेना है। हम आधा इंच यहाँ पर एक मार्क कर देंगे आधा इंच पर, आधा इंच हम हुकाई की पट्टी के लिए एक्स्ट्रा लेंगे और इस तरह से एक लाइन ड्रॉ कर देंगे हाफ इंच पर, ठीक है, हुक और आई की पट्टी के लिए एक्स्ट्रा। अब इस आधा इंच वाले निशान पर हम इस तरह से हमारे फ्रंट पार्ट को रखेंगे, ठीक है, और सारा देख लेंगे। फ्रंट पार्ट से ये हाफ इंच ज़्यादा रहेगा बैक का पार्ट, हुकाई का मार्जिन लेकर, बाकी ये बिल्कुल इक्वल रहेगा। अगर आप प्रिंसेस कट बना रहे हैं तो आपको लेंथ में थोड़ा सा फ्रंट पार्ट को ज़्यादा लेना है। मैं यहाँ पर वन डार्ट बना रही हूँ तो मुझे लेंथ में यहाँ पर ज़्यादा मैंने नहीं लिया है। अब इस तरह से पूरा इक्वल करके बिछा लेंगे। अब बिछाने के बाद में यहाँ पर आपको मार्क ले लेना है नेक का और सारी मार्किंग्स ले लेना है आपको, आर्म होल वगैरह की भी। आर्म होल इसमें फ्रंट में और बैक में बिल्कुल सेम रहेगा, 1.5 1.5 ही रखते हैं हम हाफ स्लीव ब्लाउज में। तो इस तरह से मैंने मार्क ले लिया है, देख सकते हैं आप। अब यहाँ पर हम देखिए इस तरह से मेजर कर सकते हैं आपका आर्म होल राउंड परफेक्ट आ रहा है या नहीं। तो मेरे केस में परफेक्ट आ रहा है। आप आर्म होल राउंड बॉडी से मेजर करके यहाँ पर एक बार चेक भी कर सकते हैं। अब उसके बाद बैक नेक की यहाँ पर लेंथ में इलेवन इंच ले रही हूँ, तो इस तरह से मैंने इलेवन इंच पर मार्क करके स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर दूंगी।
इस तरह से लाइन ड्रॉ कर दी, अब यहाँ पर भी लाइन बना देंगे, अब उसके बाद शेप देंगे। तो देखिए, यहाँ पर आप दो तरीके से शेप दे सकते हैं। एक आप मटकी टाइप का नेक बनाकर भी शेप दे सकते हैं, कुछ इस तरह से। ये आपको गोल गला ही रखना है तो इस तरह से आप गोलाई दे सकते हैं। यहाँ पर आपको नीचे से इसे थोड़ा सा बढ़ा देना है तो काफ़ी अच्छा लुक आता है, एकदम ब्रॉड हो जाता है। अब यहाँ पर भी हम 3.6 लेकर डाट का निशान लगाएँगे, लेकिन ध्यान रहे, वो आधा इंच मैंने इसमें इंक्लूड नहीं किया है, हुकाई का छोड़कर मैंने 3.6 लिया है। अब यहाँ पर डाट हम ज़्यादा बड़ा नहीं लेंगे, चार इंच का ही लेंगे, क्योंकि नेक डीप है हमारा, इसीलिए फोर इंच ही लिए मैंने डाट की लेंथ और आधा आधा इंच दोनों साइड इस तरह से ले लेंगे। तो देखिए ऑल ओवर मार्किंग हो चुकी है, अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। ये हमारा ब्लाउज बैक ओपन है, इसीलिए मैंने हाफ़ इंच एक्स्ट्रा लिया है, ठीक है। अब यहाँ पर अगर आप चाहें तो नेक साइड भी डाउन कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, पर जब भी आप हाफ़ स्लीव ब्लाउज बनाएँ तो आप यहाँ पर आर्म होल की साइड डाउन करेंगे तो ज़्यादा बेटर रिजल्ट मिलेंगे आपको, वरना एक सल बन जाता है हाफ़ स्लीव ब्लाउज को अगर हम यहाँ पर नेक की तरफ़ डाउन करते हैं तो। अब उसके बाद में यहाँ पर छोटे छोटे से कट लगा लेंगे जहाँ पर हमारे टक्स के निशान है ताकि दोनों पार्ट में आ जाए। अब इस तरह से फ्रंट पार्ट में भी बना लेंगे निशान ताकि दोनों तरह साइड आ जाए हमारे। अब यहाँ पर हुकाई की पट्टी की आप देख लीजिए, ये आई की पट्टी है, इसकी चौड़ाई साढ़े चार इंच है हमारी, ठीक है, और लेंथ आपको एक इंच एक्स्ट्रा ले लेना है हुकाई वाले पार्ट से। अब ये हुक की पट्टी है, इसकी चौड़ाई देख लीजिए, इसकी चौड़ाई मेरी दो इंच है, ठीक है, और लेंथ तो हमने यहाँ पर हमारी ब्लाउज की जो हुकाई वाली जगह है उससे एक इंच ज़्यादा लिया। अब दोनों साइड आपको यहाँ पर इस तरह से डबल फोल्ड कर लेना है इस कपड़े को, हुकाई वाले कपड़े को, आई के कपड़े को भी सेम ऐसे ही फोल्ड कर लेना है। अब यहाँ पर हम उरेब पट्टियाँ कर लेंगे। देखिए, सबसे पहले कपड़े को तिरछा कर लीजिए, तिरछे में इस तरह से निशान लगा लीजिए और उसके बाद डेढ़ इंच पर आप मार्क कर दीजिए। डेढ़ डेढ़ इंच आपको लेना है उरेब पट्टी कटिंग के लिए, हम पाइपिंग लगाएँगे उसके लिए। तो मैंने डेढ़ इंच पर मार्क कर दिया। अब जितनी उरेब पट्टी आपको चाहिए तो आपको डेढ़ डेढ़ इंच लेकर मार्क कर देना है। उरेब पट्टी का इस्तेमाल हम पाइपिंग बनाने में करते हैं और इसे हमेशा आपको तिरछा ही काटना है। उरेब पट्टी का अगर आपको डिटेल वीडियो देखना है तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा। अब इसे ज्वाइन करने के लिए जो साइड कोना है उसे बिना कोने वाली साइड से और कोने वाली साइड को बिना कोने वाली साइड से आप इस तरह से ज्वाइन कर लीजिए तिरछे में। अब उसके बाद में उरेब पट्टी ज्वाइन करने के बाद में हमें सबसे पहले हुकाई की पट्टियाँ लगानी है। तो देखिए, ये हुक की पट्टी है। ब्लाउज की राइट साइड पर मैंने हुक की पट्टी को उल्टा रखा है इस तरह से। ब्लाउज की राइट साइड पर रखा है और यहाँ पर मुँह पैक कर देंगे और आधा इंच का मार्जिन लेते हुए सिलाई लगा देंगे इस तरह से। तो ये मैंने सिलाई लगा दी है। अब पट्टी को हम डबल फोल्ड कर लेंगे इस तरह से। ये देखिए, उल्टी साइड से। अब डबल फोल्ड करने के बाद पूरी पट्टी को हम रॉन्ग साइड टर्न कर देंगे और यहाँ पर कॉर्नर पर सिलाई लगा देंगे। आप चाहे तो यहाँ पर तुरपाई भी कर सकते हैं। देखिए, लेकिन ध्यान रहे जो फ़र्स्ट सिलाई का कपड़ा है उसका झुकाव पट्टी की तरफ़ हो और इस तरह से सिलाई लगा देंगे किनारे किनारे पर। अब उसके बाद आई की पट्टी बनाएँगे। तो आई की पट्टी के लिए भी मैंने ब्लाउज की राइट साइड ली हुई है और ये आई की पट्टी ले लेंगे। ये सीधी साइड रखना है आपको ब्लाउज को, इस बात का ध्यान रहे। और आई की पट्टी को मैंने डबल फोल्ड कर लिया है इस तरह से। अब डबल फोल्ड करने के बाद आधा इंच का मार्जिन लेते हुए आपको इसे स्टिच करना है। ये देखिए, मैंने यहाँ पर दोनों साइड फोल्ड इसलिए नहीं किया क्योंकि एक तरफ़ पाइपिंग आएगी और एक तरफ़ मेरी कमर पट्टी लगेगी, इसीलिए। तो यहाँ पर हाफ़ हाफ़ इंच का मार्जिन लेते हुए मैंने आई पट्टी को स्टिच कर देना है इस तरह से।
अब स्टिच करने के बाद इस पट्टी को आप इस तरह से देख लिए, ये हमारी सीधी साइड है और ये उल्टी साइड। तो आपको ये जो सिलाई है इसको पट्टी की तरफ झुकाना है इस तरह से, ये देखिए। और अब इस पट्टी को इस तरह से फोल्ड कर लेना है, ठीक है, उस सिलाई के बराबर में, ठीक है। तो इस तरह से मैंने फोल्ड कर लिया है। अब हम सिलाई लगा लेंगे। अगर आपको नहीं बनता है तो आप उल्टी साइड लेकर भी इसे सिलाई लगा सकते हैं। अब यहाँ पर एक सिलाई और लगाएंगे। पहले हमने एक सिलाई किनारे पर लगाई, अब थोड़ी सी दूरी पर दो से तीन पॉइंट दूरी पर मैंने सिलाई लगा दी है। एक्स्ट्रा को कट कर देंगे और अब हम लगाएंगे पाइपिंग। तो ये ब्लाउज की राइट साइड ली और मैंने उरेप पट्टी को इस तरह से डबल फोल्ड कर लिया है और ब्लाउज की राइट साइड पर उरेप पट्टी को हम उल्टा रख लेंगे और यहाँ पर मुंह पैक कर देंगे। पहले दो से तीन बार सिलाई लगा देंगे। उसके बाद आधा आधा इंच का मार्जिन लेते हुए हम उरेप पट्टी को ब्लाउज के साथ स्टिच करेंगे। और ध्यान रहे जहाँ पर गोलाई हो तो फिर आपको क्या करना है, इस तरह से जिसे वीडियो में बताया जा रहा है इसी तरह से आपको पाइपिंग लगाना है। देखिए पाइपिंग मैं आपको एक हिस्से में लगाना बता रही हूँ, बाकी सेम तरीका रहेगा। आर्म होल की जगह भी हम पाइपिंग लगाएंगे, गले में दोनों साइड और फ्रंट बैक दोनों पार्ट में हम पाइपिंग लगाएंगे। तो इस तरह से मैंने आधा आधा इंच का मार्जिन लेते हुए स्टिच कर दिया है। अब इसके बाद में आपको सेकंड स्टेप में क्या करना है कि ये जो आपकी सिलाई है, देखिए कुछ इस तरह से इसे आपको लेना है। मैं आपको डिटेल में बता देती हूँ। देखिए ये जो सिलाई है इसका झुकाव आपको उरेप पट्टी की तरफ करना है और जितनी ये सिलाई है हमारी, जितना ये कपड़ा है ना फर्स्ट स्टेप का, उसी के अकॉर्डिंग हमारी सेकंड स्टेप का कपड़ा फोल्ड हो रहा है। देखिए इतना इतना है तो इसी के अकॉर्डिंग हम फोल्ड कर लेंगे, ठीक है। और अब सिलाई चलाएंगे और सिलाई आपको ना अंदर के कोने पर चलानी है और ना एकदम बाहर कोने पर, थोड़ा सा सेंटर सेंटर मानते हुए चलाना है, ठीक है। तो इसी तरह से आपको फ्रंट नेक में भी पाइपिंग लगा लेना है और बैक के दोनों पार्ट में हम लगा लेंगे और साथ ही आर्म होल में भी सेम इसी तरह से पाइपिंग लगाना है। पाइपिंग लगाने का तरीका सेम रहेगा। ये हमारी सेकंड स्टेप है। कपड़ा देखिए हम अंदर जो हमने उरे पट्टी की तरफ वो जो सिलाई का कपड़ा फोल्ड किया उसी के अकॉर्डिंग हम इस कपड़े को फोल्ड कर रहे हैं। तो ये हमारी सेकंड स्टेप हो चुकी है। अब इसे उल्टी साइड टर्न कर लेंगे इस तरह से। अब टर्न करने के बाद यहाँ पर आपको जो कपड़ा थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा नजर आ रहा हो इससे आपको कट कर देना है। देखिए कुछ इस तरह से जो जो आपको एक्स्ट्रा लगता है, जैसे कि यहाँ पर एक्स्ट्रा लग रहा है तो हम यहाँ पर कट कर देंगे, जहाँ पर नहीं लग रहा है वहां पर कट करने की कोई जरूरत नहीं है। देखिए इस तरह से ज़्यादा कटिंग नहीं करना है, थोड़ी थोड़ी सी करना है, ठीक है। अगर कपड़ा एक्स्ट्रा रहता है तो, तो इस तरह से मैंने कटिंग कर ली है। अब इसके बाद आपको जितनी पतली मोटी पाइपिंग चाहिए आप इस तरह से फोल्ड करके बना सकते हैं। मोटी चाहिए तो मोटी ले सकते हैं। सिलाई आप ना कपड़े पर चलाएंगे ना पाइपिंग पर, बिल्कुल बीच में चलाना है आपको, ठीक है। तो इस तरह से मैंने फोल्ड कर लिया है। अब हम यहाँ पर थर्ड स्टेप में बनकर हमारी पाइपिंग तैयार हो जाएगी। देखिए अब सिलाई यहाँ पर आपको ना पाइपिंग के ऊपर चलाना है और ना ही ब्लाउज पर चलाना है, बिल्कुल दोनों के बीच में सिलाई चला रही हूँ मैं, आप देख सकते हैं यहाँ पर।
दोनों के बीच में हम यहाँ पर लगे आएँगे सिलाई और इसी तरह से आपको गोलाई की जगह घुमाते जाना है हाथ से तो आपकी पाइपिंग कभी पलटेगी नहीं। इस बात का ध्यान रहे। और पाइपिंग में आप जो फोल्ड कर रहे हैं वो बराबरी में करें, कम ज़्यादा नहीं करें, वरना लुक अच्छा नहीं आएगा और पाइपिंग पलटेगी भी। और सिलाई में किस तरह से लगा रही हूँ आप देख सकते हैं। तो इसी तरह से आपको फ्रंट नेक पे भी पाइपिंग लगा लेना है और बैक के एक और पार्ट में भी हम इसी तरह से सेम पाइपिंग लगा लेंगे। तो इस तरह से हमारी पाइपिंग लग गई है। अब इसके बाद में यहाँ पर हम डार्ट लगा लेंगे। तो जो सेंटर वाला निशान है वहाँ से कपड़े को पकड़ेंगे और फोल्ड कर लेंगे। और जो दोनों साइड के निशान है उस पर हम मशीन लगा देंगे, इस तरह से सिलाई लगा देंगे। कोने पर जाकर हम सिलाई को खत्म कर देंगे और यहाँ पर धागा थोड़ी दूरी पर कट करना है आपको, वरना आपका टक्स खुल जाएगा। ऐसे ही एक और पार्ट में टक्स लगा लेंगे और बैक में भी सेम ऐसे ही सेंटर से फोल्ड करते हुए आपको टक्स लगा लेना है। तो फ्रंट के दोनों पार्ट में ऐसे ही डार्ट लगाना है और बैक के भी दोनों पार्ट में ऐसे ही आपको डार्ट लगा लेना है। अब यहाँ पर धागा दूर से कट करना है। अब इसके बाद ये फ्रंट पार्ट तैयार हो गया है। मैंने इसमें पाइपिंग लगा ली है और साथ में डार्ट भी लगा ली है। अब इसकी राइट साइड मैंने रखी है और इस पर हम बैक पार्ट को उल्टा रखेंगे, यानी कि दोनों राइट साइड अंदर हो जाएगी हमारी। अब यहाँ पर हम शोल्डर ज्वाइन कर लेंगे, आधा आधा इंच का सिलाई मार्जिन लेते हुए सिलाई लगा देंगे यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने शोल्डर ज्वाइन कर दिए। अब शोल्डर ज्वाइन करने के बाद जैसे हमने गले में पाइपिंग लगाई है ना, सेम ऐसे ही हमें यहाँ पर यहाँ पर आर्म होल की जगह भी पाइपिंग लगाना है। हम इसमें बाजू नहीं लगाएँगे। तो ये उरेब पट्टी ली हुई है जो मैंने आपको कटिंग करना बताई, उरेब पट्टी से ही आपको पाइपिंग बनाकर लगाना है। अब जैसे मैंने गले में पाइपिंग लगाना बताई है, ऐसे ही आपको यहाँ पर आर्म होल की जगह भी, स्लीव्स की जगह भी दोनों साइड पाइपिंग लगा लेना है, जैसे गले में हमने लगाई है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको पाइपिंग लगा लगा ली, देख सकते हैं आप यहाँ पर। अब पाइपिंग लगाने के बाद ब्लाउज की राइट साइड दोनों आपको यहाँ पर आर्म होल साइड को मिला लेना है। ये ब्लाउज की मैंने सीधी साइड ली हुई है, हम यहाँ पर गुम सिलाई लगाएँगे, इसीलिए हम आर्म होल वाली दोनों साइड को मिला लेंगे और इस तरह से बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट लेते हुए हम यहाँ पर सिलाई लगाएँगे, किनारी किनारी पर बिल्कुल। तो इस तरह से मैंने बिल्कुल किनारे किनारे पर सिलाई लगा दी है। अब ऐसे ही इस साइड भी यहाँ पर दोनों आर्म होल्स को मिलाते हुए राइट साइड ले रही हूँ मैं ब्लाउज की, इस बात का ध्यान रहे। गुम सिलाई में पहले आपको ब्लाउज की राइट साइड ही फिटिंग की सिलाई लगानी होती है, उसके बाद हम कमर पट्टी लगाते हैं और फिर हम फिटिंग की सिलाई लगाते हैं। तो ये गुम सिलाई वाली फिटिंग है। अब उसके बाद कमर पट्टी ली हुई है, इसकी चौड़ाई दो से सवा दो इंच ले लेना है, दो इंच भी चलेगी, यहाँ पर दो इंच से सवा दो ले लेना है आपको। और उसके बाद में कमर पट्टी लगाने से पहले हुक और आई की पट्टी को दोनों को इस तरह से मिला लीजिए और चेक कर लीजिए कि बड़ी छोटी तो नहीं है। अगर बड़ी छोटी है तो नीचे से आपको कट करके इसे बराबर कर लेना है, इस बात का ध्यान रहे जब भी आप कमर पट्टी लगाए तो। तो ये मेरी बराबर है, इसलिए मैंने कुछ भी कट नहीं किया है। अब यहाँ पर ब्लाउज की मैंने राइट साइड ली और कमर पट्टी की उल्टी साइड लेकर इसे डबल फोल्ड कर लेना है इस तरह से।
अब यहाँ पर थोड़ा सा दो तीन बार सिलाई को घुमा देंगे। उसके बाद आधा आधा इंच का मार्जिन लेंगे, लेकिन ध्यान रहे टक्स का झुकाव गले की तरफ़ करना है आपको, ठीक है? इस तरह से हाफ़ हाफ़ इंच का मार्जिन लेते हुए हम सिलाई लगाएँगे यहाँ पर। इस तरह से आधा आधा इंच लेते जाएँगे और सिलाई लगाते जाएँगे। डाट का ध्यान रहे, डाट किस तरह से आपको करना है। तो इस तरह से यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। अब यहाँ पर एक इंच एक्स्ट्रा लेकर कट कर देंगे और इसे इस तरह से डबल फोल्ड कर देंगे। और यहाँ पर भी दो से तीन बार सिलाई घुमा देंगे हम ताकि अच्छे से फिटिंग हो जाए, अच्छे से स्टिच हो जाए। अब उसके बाद में यहाँ पर हम आधा इंच का फोल्ड कर लेंगे इस तरह से। देखिए मैं एक बार फिर से आपको दिखा देती हूँ। देखिए इस पट्टी को हमने इस पट्टी की तरफ़ झुकाया जो फ़र्स्ट वाली सिलाई थी और फिर इस तरह से इसे डबल फोल्ड कर दिया। ठीक है? हमेशा जो आप सिलाई लगाते हैं, उससे आप पट्टी की तरफ़ झुका दिया कीजिए, जैसे पाइपिंग में भी यही करना है, कमर पट्टी में भी यही करना है, और इस तरह से डबल फोल्ड करते हुए मैं पाँच नंबर की सिलाई लगा रही हूँ यहाँ पर, क्योंकि मैं इसे खोल कर वापस तुरपाई करूँगी। ठीक है? अगर आप यहाँ पर तुरपाई नहीं करना चाहते तो फिर आप छोटी सिलाई लगाइएगा, और फिर आपको कमर पट्टी की चौड़ाई भी डेढ़ इंच ही लेना है, क्योंकि इसे इतना मोटा नहीं रखते हैं हम लोग। तो देखिए, इस तरह से मैं पूरे में यहाँ पर सिलाई लगा दूँगी पाँच नंबर की डबल फोल्ड करते हुए। तो मैंने देखिए सिलाई लगा ली है डबल फोल्ड करते हुए पाँच नंबर की। अब उसके बाद हमें लगानी है फिटिंग। तो अब हम इसे लेंगे उल्टी साइड इस तरह से। अब उल्टी साइड लेने के बाद देखिए, हमने यहाँ पर बिल्कुल यहाँ पर बराबर से ले लेंगे। हमने यहाँ पर सिलाई मार्जिन डेढ़ इंच लिया था, लेकिन हम यहाँ पर 1.3 पर ही मार्क करेंगे, क्योंकि पॉइंट टू हमारा हमने जो गुम सिलाई के पहले राइट साइड सिलाई लगाई उसमें चला गया है, इसीलिए हम यहाँ पर सवा इंच ही लेंगे और इस तरह से मार्क कर देंगे 1.3 लेकर। हम 1.5 ले लेकिन 2 पॉइंट हमारा राइट साइड फिटिंग जो लगाई थी उसमें चला गया। तो इस तरह से 1.3 1.3 लेकर हम यहाँ पर फिटिंग का मार्क कर देंगे। दोनों ही साइड ऐसे ही सवा इंच सवा इंच लेकर आपको मार्क कर देना। आर्म होल साइड भी हम 1.3 ले लेंगे और इस तरह से निशान लगा देंगे। तो ये सवा इंच सवा इंच ले लिया है मैंने। दोनों साइड आपको ऐसे ही लेना है 1.3 उस साइड भी हम ऐसे ही लेंगे और एक लाइन बना देंगे इस तरह से। ये देखिए लाइन ड्रॉ कर दी मैंने 1.3 1.3 की। अब यहाँ पर हमें सिलाई लगा लेना है। उस साइड भी आपको सेम ऐसे ही 1.3 लेकर मार्क कर देना है उल्टी साइड। अब यहाँ पर दो से तीन बार सिलाई घुमा देंगे और मेन जो हमारी फिटिंग वाली सिलाई लगा देंगे हम चौक के निशान पर, और यहाँ पर भी दो से तीन बार सिलाई लगा देंगे। अब यहाँ पर एक स्टिच थोड़ी सी दूरी पर और लगा देंगे हम। अब सेम ऐसे ही आपको जैसे कि हमने यहाँ पर फिटिंग लगाई है उस तरफ़ भी लगा लेना है। तो देखिए मेरा ब्लाउज पूरा रेडी हो गया है। अब हमें ये कच्ची सिलाई खोलकर तुरपाई करना है बस। उसके बाद हम इस सिलाई को खोल देते हैं। तो आप देख सकते हैं हमारा वन डार्ट ब्लाउज बनकर पूरा तैयार हो गया है। मैं आपको इसे बैक पार्ट से भी दिखाती हूँ। हमने पूरे में पाइपिंग ही लगाई है यहाँ पर। बैक में भी आप देख सकते हैं। तो काफ़ी इजी है इस ब्लाउज़ को बनाना। देख सकते हैं यहाँ पर हमें हुक और आई लगा देना है बस, और फिर हमारा ब्लाउज़ पूरा तैयार हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करती हूँ आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले। फिर मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नई चीज़ के साथ। तब तक के लिए bye bye and thanks for watching guys.